Hello friends, I am Prince and welcome to Magnet Brains. तो हम बेसिकली class 10th में Maths का अपना सेकंड Chapter Polynomials देख रहे थे, जहां पे सर लास्ट लेक्चर हमारे लिए बहुत ज्यादा क्रूशियल और इंपॉर्टेंट लेक्चर है, क्योंकि उस लेक्चर से हमारे बोर्ड एग्जाम में और हमारे कंपटीशन में डायरेक्टली हर साल सवाल पूछे जाते हैं। सर सवाल देखने में बहुत खतरनाक नहीं होता सर, सवाल देखने में बहुत सिंपल है और कंसेप्ट भी बहुत सिंपल है सर, लेकिन सिंपल तभी है अगर आपने ढंग से कंसेप्ट पढ़ा है, अगर आपको सही कंसेप्ट अच्छे से आता है, क्योंकि अगर आपको ढंग से कंसेप्ट नहीं पता है तो उसी सिंपल से सवाल में उलझ के रह जाओगे। तो क्या समझ में आया सर? कुल मिला के बहुत क्रूशियल और एंटरटेनिंग लेक्चर था वो हमारा। वहां पे हमने क्या डिस्कस किया था सर? तो वहां पे हमने ये सीखा था कि अगर मैं किसी पॉलिनोमियल का कर्व प्लॉट करता हूं तो मैं उस पॉलिनोमियल के कितने जीरोस होंगे उसके बारे में क्या बात कर सकता हूं सर, वो हमने सीखा था। उसके पीछे का कंसेप्ट क्या देखा था सर? तो हमने कंसेप्ट ये देखा था कि मैं ये चेक करता हूं कि मेरे पॉलिनोमियल का कर्व मेरे एक्स एक्सिस को कहां कहां कितनी बार कट या टच कर रहा है, और यही कट और टच की मदद से मैं अपने पॉलिनोमियल के जीरोस के बारे में, या फिर कह लो मैं अपने पॉलिनोमियल के रियल जीरोस के बारे में बात कर पाता हूं सर। तो हमने यह सीखा था सर, एक कट बराबर एक जीरो होता है, एक टच बराबर दो जीरो होता है। तो उस हिसाब से हम देख लेते हैं टोटल कितनी बार कट या टच हो रहा है, तो वहां से मैं अपने पॉलिनोमियल के सारे के सारे जीरोस निकाल लेता हूं या फिर सारे के सारे रियल जीरोस निकाल लेता हूं। क्लियर हो गया? ये हमने सीखा था सर। और देखो ये बात बार बार मैं क्यों कह रहा हूं जीरोस या रियल जीरोस, क्योंकि मैंने आपको समझाया था कि एक्चुअली में मेथड, ये जो तरीका है सर, ये तरीका आपको आपके पॉलिनोमियल के कितने रियल जीरोस होंगे वो बताता है, लेकिन हमारा 10th का सिलेबस इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि आपको जो ज्यादातर पॉलिनोमियल इनकाउंटर होगा उसके सारे के सारे जीरोस रियल जीरोस ही निकल कर आएंगे। इसी वजह से सवाल आपसे पूछे how many zeros या फिर सवाल आपसे पूछे how many real zeros, आपको दोनों का जवाब एक ही देना होता है। यह फंडा क्लियर है? अब देखो उसके बाद हमने क्या सीखा था सर? उसके बाद हमने यह देखा था कि आखिर ये कट और टच के बीच का फर्क क्या है, तो दोनों के बीच में मैथमेटिकली क्या डिफरेंस होता है सर, उसके कंसेप्ट को भी हमने समझा, उसके फंडे को भी समझा, और इतना समझने के बाद फिर हम अपने सवालों के थ्रू निकाल कर देख रहे थे कि मेरे पॉलिनोमियल के कितने जीरोस निकल कर आ रहे हैं सर। और इसी सवालों की सीरीज को कंटिन्यू करते हुए कुछ और सवाल देखते हैं। अब इस लेक्चर में जितने सवाल लूंगा सर काफी इंटरेस्टिंग और सोचने वाले सवाल हैं, तो बिल्कुल ध्यान से लेक्चर को सुनना, और लेक्चर के एंड में अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा, तो पूरा फोकस अब आपका बोर्ड पे होना चाहिए। अब देखो सवाल वही है सर कि आपके सामने मैंने एक पॉलिनोमियल के कर्व को प्लॉट कर दिया है सर, रेड से ये कर्व बना है मेरा। अब मेरा सवाल ये है कि आप मुझे बताओ कि ये जिस पॉलिनोमियल का कर्व है उसके कितने जीरोस होंगे, या फिर आप कह लो ये जो पॉलिनोमियल का कर्व है उस पॉलिनोमियल के कितने रियल जीरोस होंगे, ये आप मुझे बताओ। तो क्या जवाब दोगे सर? अब आपके पास पांच सेकंड है, सोचो मेरी बात पे और सोचकर बताओ।
तो सर यहां पे यह सवाल बहुत इंटरेस्टिंग था, और अगर हम अपने इस सवाल पे सोच रहे हैं तो मुझे अपने कर्व को देखकर जीरोस निकालने का जो कंसेप्ट पता है वो कंसेप्ट ये कहता है कि मुझे ये देखना होता है कि मेरा पॉलिनोमियल का कर्व मेरे एक्स एक्सिस को कितनी बार कट या टच कर रहा है, क्योंकि उसी मद, उसी के मदद से हम अपने पॉलिनोमियल के जीरोस की संख्या बता पाते हैं सर। और यहां पे मुझे एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज ऑब्जर्व हो रही है सर, क्या कि मेरा ये जो सर पॉलिनोमियल का कर्व है वो एक्स एक्सिस को कहीं पे भी कट भी नहीं कर रहा, कहीं पे भी टच भी नहीं कर रहा। सर वाई एक्सिस को जरूर कट कर रहा है, लेकिन वाई एक्सिस से मुझे कोई लेना देना नहीं है, मेरा लेना देना एक्स एक्सिस के साथ है। और मैं ये देख पा रहा हूं कि मेरा पॉलिनोमियल का कर्व एक्स एक्सिस को कहीं पे भी कट भी नहीं कर रहा, कहीं पे भी टच नहीं कर रहा। तो जीरोस क्या बता दोगे आप? तुरंत कहोगे सर इसके जीरो जीरोस होंगे। तो जीरो जीरोस होंगे का क्या मतलब है सर? इसका मतलब यह है कि इसका एक भी जीरो नहीं होगा सर, इस पॉलिनोमियल का एक भी जीरो नहीं होगा सर। ये कर्व को मुझे देखकर पता लग रहा है। क्लियर हो गया? अब मेरी बात फिर से यहां ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। मैंने आपको क्या कहा था, जीरोस बोले या रियल जीरोस बोले, आंसर आपका एक ही होगा। तो यहां पे इसी बात को मैं और कैसे लिख सकता था सर कि इसके जीरो रियल जीरोस होंगे, इसके एक्चुअली जीरो रियल जीरोस होंगे, मतलब इसका एक भी रियल जीरो नहीं होगा। क्लियर है? तो एग्जाम में अगर ये सेम सवाल आपको उठ के आ जाता है तो आप अपना आंसर जीरोस पूछे या रियल जीरोस पूछे, क्या बताओगे सर? शून्य बताओगे, यानी इसका एक भी जीरो नहीं होगा, या फिर आप कह लो सर एक भी रियल जीरो नहीं होगा। अब देखो ये सवाल अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग है, तो अब ध्यान से सुनना कि एक्चुअली सवाल का कंसेप्ट क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना और कंफ्यूज नहीं होना, लास्ट में मैं कंफ्यूजन दूर करूंगा। सर एक्चुअली में जब हमने अपने ग्राफ के कुछ पहले के लेक्चर्स देखे थे तो वहां यह ऑब्जर्व किया था कि मेरे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का ग्राफ जो आता है सर वो एक पैराबोला आता है। यानी कि सर हमने वहां पे यह सीखा था और आपने बताया था कि आगे जब हम डिटेल में क्वाड्रेटिक पढ़ेंगे तो इस चीज पे बात करेंगे। क्या बात करेंगे सर? तो हमने ये देखा था कि कहीं पे भी y बराबर कोई पॉलिनोमियल की चीज का ग्राफ अगर हम बनाते हैं जहां पे ये पॉलिनोमियल अगर एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है, तो अगर आप कभी भी एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का सर कर्व प्लॉट करोगे तो वो हमेशा हमेशा पैराबोला ही आएगा, ये गारंटेड है सर, ये हम आगे सीखेंगे। अभी फिलहाल इस चीज को ध्यान में रखना। क्या सर? कि दुनिया के किसी भी टाइप के क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का अगर आप कर्व प्लॉट करोगे सर तो वो हमेशा एक पैराबोला ही आएगा। और सर आपका पूरा पैराबोला ऐसा भी आ सकता है, आपका पैराबोला सर ऐसा भी आ सकता है। किस केस में ऐसा आएगा, किस केस में ऐसा आएगा, उस पर आगे चर्चा होगी। अभी फिलहाल इतना जान लो कि अगर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का कर्व है सर तो पैराबोला आएगा ही आएगा। और देखो इसी चीज पे हम रिवर्स भी बात कर सकते हैं। कैसे रिवर्स बात करेंगे सर? अब बिल्कुल ध्यान से सुनना सर।
कुल मिला के अपने कर्व को मुझे देखकर पता लग रहा है कि ये एक पैराबोला है, यानी कि सर ये एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का कर्व है। मैंने क्या कहा सर, अपने कर्व को मुझे देखकर पता लग रहा है कि ये एक पैराबोला है। तो सर ये अगर एक पैराबोला है यानी कि सर आपका कर्व क्या रहा होगा, आपका पॉलिनोमियल कैसा रहा होगा? तो तुरंत कहोगे सर इस कर्व को देख के मुझे पता लग रहा है कि मेरा पॉलिनोमियल एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होगा सर, यानी कि एक्चुअली में ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का सर कर्व है। अब बिल्कुल ध्यान से सुनना सर, आपने सिखाया था कि जिस टाइप के पॉलिनोमियल की जितनी डिग्री होती है उसके एग्जैक्टली उतने ही जीरोस आते हैं, ना कम ना ज्यादा। लेकिन जीरोस रियल भी आ सकते हैं, जीरोस आपके कॉम्प्लेक्स भी आ सकते हैं, इनके कॉम्बिनेशन भी आ सकते हैं। मैं रिपीट कर देता हूं सर, आपने सिखाया था कि एक पॉलिनोमियल की जितनी डिग्री होती है उसके एग्जैक्टली उतने ही जीरोस होंगे, ना कम ना ज्यादा। लेकिन सर वो जो जीरोस होते हैं ना, वो जीरोस रियल भी हो सकते हैं, वो जीरोस कॉम्प्लेक्स भी हो सकते हैं, इनके कॉम्बिनेशन भी हो सकते हैं। सर ये भी आपने सिखाया था। अब अगर ये चीज सोचते हुए मैं यहां पे वापस आ जाऊं सर, तो मुझे दिख रहा है कि ये एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का ग्राफ है। ग्राफ की मदद से मैं देख रहा हूं सर तो इसके जीरो जीरोस आ रहे हैं, लेकिन मुझे यह पता है कि अगर ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का कर्व है तो मुझे बहुत अच्छे से इस चीज का अंदाजा है कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की डिग्री टू होती है, तो जितनी डिग्री उतनी जीरोस, यानी कि इसके दो जीरोस आने चाहिए थे सर, लेकिन कर्व को देखकर तो जीरो जीरोस निकल कर आ रहा है, तो ऐसा क्यों हो रहा है, क्या फंडा है, इस चीज पे यहां पे बात करेंगे। अब आप इस चीज पे खुद भी सोच सकते हो, दो मिनट है, सोचो आप, वीडियो को पॉज करो, थोड़ी देर सोचो कि सर हमें जो अपना कंसेप्ट पता है उसके हिसाब से क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का कर्व है तो दो जीरोस आने चाहिए थे, लेकिन जब हम ग्राफ की मदद से एनालाइज कर रहे हैं तो जीरो जीरोस आ रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है आखिर, ये यहां पे हमें सर समझने की कोशिश करनी है, तो इसको समझो पहले। ये क्लियर हुआ, सोच लिया सवाल पे। अब देखो आ जाते हैं सर रीजन पे। अब देखो रीजन बहुत इंटरेस्टिंग है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, मैंने आपको बार बार किस चीज पे इंफेसिस करवाई, मैंने आपको बार बार कहा था कि ये चीज ध्यान में रखना। क्या ध्यान में रखोगे सर, कि हमारा सिलेबस टेंथ का इस तरीके से बनाया गया है कि वो आपके जीरोस को ही रियल जीरोस मानता है। यानी मुझे पता है सर मेरे जीरोस दो टाइप के होते हैं, रियल भी हो सकता है, कॉम्प्लेक्स भी हो सकता है, लेकिन आपके सिलेबस में कॉम्प्लेक्स जीरोस की बात नहीं है। इसी वजह से कभी भी कोई मुझे रियल जीरोस कह देता है या फिर जीरोस कह देता है, मैं दोनों को एक मान लेता हूं, लेकिन दोनों एक नहीं होते हैं सर। रियल जीरो जीरोस का एक टाइप है, इसका यह मतलब नहीं है कि दुनिया का हर जीरो रियल जीरो ही होगा, दुनिया के कुछ जीरो सर कॉम्प्लेक्स जीरो भी हो सकते हैं। अब मैंने आपको क्यों बता रहा हूं, मैं ये इसलिए बता रहा हूं, मेरी बात बिल्कुल ध्यान से सुनना, एक्चुअली में सर मैंने आपको सिखाया कि हम इस मेथड की मदद से कर्व को देखकर जो अपने पॉलिनोमियल के जीरोस निकालते हैं वो क्या आते हैं, वो एक्चुअली में सर रियल जीरोस आते हैं। ये एक्चुअली में रियल जीरोस आते हैं। यानी कि सर इसको देखकर मुझे पता लग रहा है कि मेरे इस पर्टिकुलर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का एक भी रियल जीरो नहीं है, जीरो रियल जीरोस। इस मेरे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का एक भी रियल जीरो नहीं है। बिल्कुल ध्यान से मेरी बात को समझना, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है तो दो जीरो तो होगा ही होगा, लेकिन एक भी रियल जीरो नहीं है। इससे क्या पता लगता है, इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के दोनों के दोनों जीरोस कॉम्प्लेक्स जीरोस होंगे। इससे क्या पता लगता है, इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के दोनों के दोनों जीरोस कॉम्प्लेक्स जीरोस होंगे। ये फंडा क्लियर है, बहुत इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको बताई, क्लियर है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज पे बात की। यहां पे आपको ये रियल जीरोस और जीरोस का फंडा जरूर क्लियर हुआ होगा कि एक्चुअली में सर है दोनों अलग अलग चीज। जीरो का एक टाइप होता है रियल जीरो, इसका यह मतलब नहीं है कि दुनिया का हर जीरो रियल जीरो ही होगा, क्योंकि कुछ जीरो हमने अपने बहुत सारे एग्जांपल के थ्रू देखा है कि सर मेरे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के जीरोस कॉम्प्लेक्स भी आ सकते हैं, तो जीरोस कॉम्प्लेक्स भी हो सकते हैं, लेकिन हमारा सिलेबस ही ऐसा है कि वो जीरोस और रियल जीरोस को एक मानकर चलता है। इसी वजह से कभी भी मुझसे सवाल जीरोस के बारे में पूछता है या फिर रियल जीरोस के बारे में पूछता है तो अपने सिलेबस के हिसाब से हम दोनों को एक मानकर चलते हैं, लेकिन दोनों एक है नहीं। यह बात समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एक्चुअली में क्या पता लगा सर कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का कर्व है तो दो जीरोस तो होंगे ही होंगे, और ये दोनों के दोनों जीरो सर कॉम्प्लेक्स जीरोस होंगे, रियल नहीं होंगे। ये मुझे अपने कर्व को देखकर पता लग रहा है। तो सवाल अब ये उठता है सर इतनी कहानी के बाद कि एग्जाम में मुझे ये कर्व दे दे और मुझे पूछ दे कि हाउ मेनी जीरोस, तो मैं जवाब क्या दूंगा? आपका जवाब होगा जीरो जीरोस। आपका क्या जवाब होगा सर? जीरो जीरोस। तो सर अगर आपसे एग्जाम में पूछ दे हाउ मेनी रियल जीरोस, तब तो बहुत अच्छे से क्लियर है सर, रियल जीरोस पूछ रहा है, जीरो रियल जीरोस, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। लेकिन अगर सिर्फ जीरोस करके पूछ दे सर, तो मैं अपने एग्जाम में जीरो ही जवाब दूंगा, क्योंकि हमारा सिलेबस जीरो और रियल जीरो को एक मान के चलता है। बहुत इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको बताई कि सवाल एग्जाम में आ जाएगा तो आंसर आप जीरो जीरोस ही दोगे। क्लियर है? इसमें किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी अगेन नहीं होनी चाहिए। तो बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, इसको अच्छे से नोट कर लेना, जितनी बातें बताए उसको नोट कर लेना, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, ये सारी चीजों पे हम आगे बात करेंगे, क्लियर कर लेंगे, उसके लिए आप निश्चिंत रहो। फिलहाल जो बताया उसको नोट करो। बहुत अच्छे अच्छे सवाल लूंगा मैं इस लेक्चर में। ये फंडा क्लियर हो गया, यानी इस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल के सर जीरो रियल जीरोस होंगे, या फिर अगर मेरे एग्जाम में यही सवाल उठकर आ गया तो मैं अपना आंसर भी क्या दूंगा, जीरो जीरोस। सिंपली अगर वो पूछ रहा है इस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल के कितने जीरोस होंगे, आपको अपना आंसर क्या लिखना है, जीरो। क्या लिखना है सर, एक भी इसका जीरो नहीं होगा, आपको यही लिखना है। क्यों? क्योंकि आपका क्लास 10th का सिलेबस जीरो और रियल जीरो को एक मान के चलता है। क्लियर है? यहां तक कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। बहुत शानदार सवाल। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं।
अब देखो अगेन नेक्स्ट सवाल में भी क्या दिख रहा है सर? नेक्स्ट सवाल में भी मुझे एक पैराबोला ही दिख रहा है सर। नेक्स्ट सवाल भी मुझे एक पैराबोला ही दिख रहा है सर, उल्टे तरह का पैराबोला दिख रहा है। तो फिर से वही कहानी। अगेन मेरा सवाल आपसे क्या है सर कि मेरा सवाल आपसे यह है कि मुझे बताओ कि इस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल के कितने जीरोस होंगे, या फिर कह लो इस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल के कितने रियल जीरोस होंगे। तो क्या जवाब दोगे? तुरंत कहोगे सर कि मेरा कर्व एक्स एक्सिस को कहीं पे भी ना कट कर रहा है ना टच कर रहा है। तो चूंकि कहीं पे भी ना कट कर रहा है ना टच कर रहा है, तुरंत कह देंगे सर जीरो जीरोस। तो आपसे वो जीरोस पूछे या फिर आपसे वो how many real zeros पूछे, आपको जवाब क्या देना है सर? जीरो ही देना है, एक भी जीरो नहीं होगा। ये आपको जवाब देना है सर एग्जाम में, क्लियर है? लेकिन एक्चुअली में क्या है सर? एक्चुअली में ऐसा है कि ये एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का कर्व है, और अगर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है सर तो दो जीरो होंगे ही होंगे। तो इससे एक्चुअली क्या समझ में आता है कि सर एक्चुअली में इसके जीरो रियल जीरोस है, यानी कि इसका एक भी रियल जीरो नहीं है। तो ये दोनों के दोनों जीरो कैसे जीरो हैं सर? तो एक्चुअली में असलियत में इसके दोनों के दोनों जीरो सर कॉम्प्लेक्स जीरोस हैं। एक्चुअली में इसके दोनों के दोनों जीरो क्या है सर? कॉम्प्लेक्स जीरोस हैं, इसका कोई भी जीरो रियल जीरो नहीं है। लेकिन हमें पता है कि हमारा सिलेबस रियल जीरो जीरो को एक ही मान के चलता है, इसी वजह से अगर आपके बोर्ड एग्जाम में सवाल आएगा तो आप अपना आंसर क्या दोगे सर? आप अपना आंसर दोगे जीरो जीरोस। और अगर मैं आपको सही मायनों में बताऊं तो पता है आंसर क्या लिखना, मैं आपको सही मायने में बताऊं तो अगर एग्जाम में इस तरीके के सवाल आते हैं ना, तो आप अपना आंसर एक नंबर में जनरली इस टाइप का सवाल आता है, तो सीधे मान लो क्वेश्चन नंबर थ्री है तो थ्री लिखा और आप लिखोगे number of, number of real zeros बराबर number of real, real zeros बराबर जितने आ रहे हो वो लिख देना। आप ऐसे करके हमेशा लिखना, आप कभी भी नंबर ऑफ जीरोस करके मत लिखना। आप अगर एग्जाम में सवाल आपसे जीरोस पूछे, सवाल आपसे रियल जीरोस पूछे, फर्क नहीं पड़ता, आप अपना answer number of real zeros करके ही लिखना, कोई नंबर नहीं काटेगा, निश्चिंत रहना तुम। आप अपना answer number of real zeros करके ही लिखना, क्लियर है? जैसे इस केस के हिसाब से कितने आएंगे सर? जीरो आएंगे, इस तरीके से लिख दिया मैंने, ये परफेक्ट आंसर है। ये लिखोगे ना तो आपका जो एग्जामिनर है ना वो पढ़ के समझ जाएगा कि बंदे को नॉलेज है, बंदे को पता है कि जीरोस और रियल जीरोस एक्चुअली थोड़ी डिफरेंट चीजें हैं, जीरो का ही एक टाइप रियल जीरो है, लेकिन हमारा सिलेबस ही ऐसा है, क्या करें। क्लियर है? कोई दिक्कत, कोई समस्या यहां पे, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट सवाल में आ जाते हैं। तो बहुत अच्छे अच्छे सवाल है यहां पे, बिल्कुल आपका फोकस होना चाहिए क्योंकि आसान आसान सवाल हम देख चुके हैं, अब थोड़े दिमाग लगाने वाले सवाल हम देखेंगे यहां पे।
अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट सवाल क्या है, ये रहा हमारा नेक्स्ट सवाल। अब अगेन फिर से वही कहानी, क्या दिख रहा है सर? आपको बताना है कि मेरे पॉलिनोमियल के कितने जीरोस होंगे सर। तो क्या जवाब दोगे? दिख रहा है सर कि मैं ये चेक करता हूं कि मेरा जो कर्व है पॉलिनोमियल का वो एक्स एक्सिस को कितनी बार कट या टच कर रहा है। तो एक कट बराबर एक जीरो, एक टच बराबर दो जीरो। तो यहां पे क्लियरली दिख रहा है सर कि मेरा जो कर्व है पॉलिनोमियल का वो मेरे एक्स एक्सिस को कट नहीं कर रहा, टच कर रहा है एक पॉइंट पे। कौन से पॉइंट पे सर? सिर्फ और सिर्फ इस एक पॉइंट पे मेरा कर्व मेरे एक्स एक्सिस को टच कर रहा है। आप कैसे चेक करोगे? आपको बहुत अच्छे से मैंने चेक करने का तरीका सिखाया है कि इससे थोड़ा आगे, थोड़ा पीछे, थोड़ा अगल बगल क्या कर लेते हैं सर, दो पॉइंट कंसीडर कर लेते हैं और उनके वाई कोऑर्डिनेट के साइन को देखते हैं। तो क्लियरली दिख रहा है सर दोनों के दोनों पॉइंट मेरे फोर्थ क्वाड्रेंट में है। तो फोर्थ क्वाड्रेंट में y नेगेटिव होता है सर, तो दोनों के दोनों पॉइंट के लिए मेरा y कोऑर्डिनेट क्या होगा सर? नेगेटिव होगा। यानी कि सर मेरे पॉइंट के शिफ्ट करने पर, हल्का सा आगे पीछे होने पर मैं क्या देख रहा हूं कि मेरे y कोऑर्डिनेट का साइन नहीं बदल रहा, साइन वही है। तो यहां से पता लगता है सर टच का केस है। और कितनी बार टच हो रहा है सर? सिर्फ एक बार टच हो रहा है। कट का भी केस बन रहा है क्या? नहीं बन रहा है, सिर्फ और सिर्फ सर एक टच हो रहा है। और मुझे पता है एक टच बराबर दो जीरो होता है। तो कुल मिला के इस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल के कितने जीरोस बताओगे आप? तो सर एग्जाम में आएगा तो मैं बोलूंगा इस पॉलिनोमियल के दो जीरोस हैं। क्या बोलूंगा सर? इस पॉलिनोमियल के दो जीरोस हैं, या फिर आप कह लो इस पॉलिनोमियल के दो रियल जीरोस हैं। क्लियर? इसमें किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब फिर से देखो, आप चाहो तो वो वाला दिमाग लगा सकते हो। कौन सा दिमाग सर? कि अगेन दिख रहा है सर कि ये एक क्या है, पैराबोला है। अगेन दिख रहा है सर ये एक पैराबोला है, यानी कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का ही ये कर्व है। तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है तो दो जीरो आने चाहिए थे सर, और वो दोनों के दोनों जीरो ही रियल जीरोस हैं, क्योंकि यहां से मुझे जो भी जीरो निकलता है वो एक्चुअली में रियल जीरो निकलता है। तो क्या दिख रहा है सर, मेरे इस पर्टिकुलर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के दोनों के दोनों जीरोस रियल जीरोस ही हैं। क्लियर? इसमें किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी अगेन नहीं होनी चाहिए। नोट डाउन करो इसको। सिंपल था सर। आ जाते अगले सवाल पर। अगला सवाल क्या है सर हमारा? ये रहा अगला सवाल। अगेन फिर से वही कहानी, अगेन इसका जवाब आपको खुद आना चाहिए। क्या दिख रहा है सर सवाल में? फिर से वही कहानी दोहराएंगे। मुझे दिख रहा है सर मेरा जो पॉलिनोमियल का कर्व है वो मेरे एक्स एक्सिस को सिर्फ एक पॉइंट पे टच करता हुआ दिख रहा है। क्यों टच कर रहा है? अगर मैं इसके अगल बगल का पॉइंट लूंगा, अगर मैं इसके अगल बगल का पॉइंट लूंगा तो देखो मुझे क्या पता लग रहा है।
तो सर अगर मैं इसके हल्का अगल बगल का पॉइंट लूंगा और उसके वाई कोऑर्डिनेट को देखूंगा तो दिख रहा है कि ये दोनों अगल बगल के जो मेरे पॉइंट है सर वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहे हैं। फर्स्ट क्वाड्रेंट में कोई भी पॉइंट होता है तो उसका वाई कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होता है। दोनों पॉइंट के वाई कोऑर्डिनेट क्या है सर? पॉजिटिव है। तो वाई कोऑर्डिनेट के साइन में कोई चेंज नहीं हुआ, मतलब कि सर टच का केस है। तो टच का केस है, कितनी बार टच हो रहा है? सिर्फ एक बार, यानी कि एक टच बराबर दो जीरो। तो आप आंसर क्या बताओगे सर? टू जीरोस या फिर कह लो टू रियल जीरोस। ये क्लियर है, इसमें किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। तो क्या आंसर दोगे सर? How many zeros? फटाक से लिख देना सर टू जीरोस। कहानी खत्म, नोट डाउन करो इसको। नेक्स्ट सवाल देखते हैं सर। अगेन यहां पे वैसे ही बात कर सकते हो। क्या दिख रहा है सर? एक पैराबोला है, यानी कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का ये एक कर्व है सर। तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है तो दो जीरो आने चाहिए थे, और इसके दोनों के दोनों जीरो कैसे आ रहे हैं सर? इसके दोनों के दोनों जीरो रियल जीरोस ही आ रहे हैं। क्लियर है? नेक्स्ट सवाल पे आ जाते हैं। बहुत मजेदार कंसेप्ट है ये, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत कम टीचर्स आपको ये अच्छे से समझा पाते हैं, इसलिए कह रहा हूं बिल्कुल ध्यान से सुनना, आपको अच्छे से मिलेगा भी नहीं पूरे यूट्यूब पे, तो बिल्कुल ध्यान से यहां पे सुनना और समझना मैं क्या क्या कह रहा हूं। अब देखो अगेन आपके सामने एक सवाल, ठीक है। अब अगेन सवाल वही है सर, आपके सामने एक कर्व है, आपको बताना है कि इस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल के कितने जीरोस होंगे। तो क्या दिख रहा है सर, जो हमने पढ़ा है वो दिमाग लगाऊं तो क्लियरली पता लग रहा है मुझे, क्या पता लग रहा है सर कि मेरा कर्व मेरे एक्स एक्सिस को कहीं पे भी ना कट कर रहा है ना टच कर रहा है। यानी कि अगर एग्जाम में आ जाए तो मैं क्या बताऊंगा, इसके कितने जीरोस होंगे सर? तो कहीं पे भी कट या टच नहीं कर रहा, यानी कि इसके जीरो रियल जीरोस होंगे। मैं ऐसा लिखूं या फिर मैं ऐसा लिख दूं सर, इसके जीरो जीरोस होंगे सर। क्लियर है, समझ में आया? एग्जाम में ये सवाल आ जाए आपको क्या जवाब देना है सर? जीरो रियल जीरोस होंगे, या फिर कह लो सर जीरो जीरोस होंगे। क्लियर? इसमें किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। क्लियरली दिख रहा है सर, वाई एक्सिस को तो एक पॉइंट पे काट गया, लेकिन एक्स एक्सिस को छू भी नहीं रहा, कट भी नहीं कर रहा, तो जीरो आने का तो केस ही नहीं बनता। तो क्या कह देंगे सर, इसका एक भी रियल जीरो नहीं है, या फिर कह लो इसका एक भी जीरो नहीं है। क्लियर है? नोट डाउन करो इसको। नेक्स्ट सवाल पे आ जाते हैं। क्या है सर हमारा नेक्स्ट सवाल? तो ये रहा हमारा नेक्स्ट सवाल सर। अब अगेन ये आपको बताना है, दिमाग में देखो बनाओ, अब सारे सवाल आपसे खुद भी बनने चाहिए यहाँ पे। ये भी अच्छा सवाल है सर, आपके बुक का ही सवाल है ये। देखो क्या दिख रहा है सर, अगेन आपके सामने एक पॉलिनोमियल मैंने प्लॉट कर दिया है, पॉलिनोमियल का कर्व है, बताना है कि इस पॉलिनोमियल के कितने रियल जीरोस होंगे, या फिर कह लो इस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल के कितने जीरोस होंगे। क्या जवाब दोगे? तो हम ये देखते हैं सर कि मेरा अपना पॉलिनोमियल का कर्व एक्स एक्सिस को कितनी बार कट या टच कर रहा है। तो दिख रहा है सर कि एक ये वाला पॉइंट है और सर टच या कट वाला एक ये वाला पॉइंट। अब टच कर रहा है कि कट कर रहा है सर, क्लियरली दिख रहा है दोनों के दोनों पॉइंट पे टच का केस बन रहा है। कैसे? आगे पीछे जाकर आप थोड़ा सा चेक कर लो सर। जैसे ही हम थोड़ा सा आगे पीछे जाएंगे तो देखो क्या ऑब्जर्व हो रहा है सर यहां पे थोड़ा सा अगर हम आगे पीछे गए तो जो मुझे दो पॉइंट मिल रहे हैं, दोनों के दोनों पॉइंट सेकंड क्वाड्रेंट में लाई कर रहे हैं। सेकंड क्वाड्रेंट में y कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होता है, सेकंड क्वाड्रेंट में y कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होता है, दोनों पॉइंट के y कोऑर्डिनेट पॉजिटिव। तो सर क्या दिख रहा है, दोनों पॉइंट के y कोऑर्डिनेट में कोई चेंज नहीं आया, दोनों पॉइंट के y कोऑर्डिनेट के साइन में कोई चेंज नहीं आया सर, यानी कि टच का केस है। अगेन यही कहानी यहां पे भी हो रही है सर। हल्का सा आगे पीछे जाएंगे तो क्या देख पा रहे हैं सर, दोनों के दोनों पॉइंट मेरे फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहे हैं। फर्स्ट क्वाड्रेंट में y कोऑर्डिनेट पॉजिटिव होता है, तो दोनों पॉइंट के लिए सर y कोऑर्डिनेट पॉजिटिव। तो सर दोनों पॉइंट के अगर मैं y कोऑर्डिनेट के साइन को कंपेयर करूं तो देख पा रहा हूं कि दोनों पॉइंट के y कोऑर्डिनेट के साइन में कोई चेंज नहीं आ रहा है, मतलब अगेन टच का केस बन रहा है। तो सर दो कंफ्यूजन वाले पॉइंट थे और दोनों के दोनों टच का केस। एक टच मुझे दो जीरोस प्रदान करता है, एक टच मुझे दो जीरोस प्रदान करता है, तो दो टच कितने जीरोस देंगे सर, दो प्लस दो कुल मिला के चार जीरोस देंगे। तो यहां पे आप अपने पॉलिनोमियल का क्या आंसर बताओगे सर, आप ये बोलोगे कि इस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल के चार जीरोस होंगे, या फिर कह लो चार रियल जीरोस होंगे, या फिर कह लो सर चार रियल जीरोस होंगे। क्लियर है? नोट डाउन करो। बस पढ़ाया हुआ कंसेप्ट का इस्तेमाल, कुछ अलग नहीं बता रहा मैं। नेक्स्ट सवाल पे आ जाते हैं सर। क्या है हमारा नेक्स्ट सवाल यहां पे? देखो यहां पे, अब यहां पे अगर हम नेक्स्ट सवाल पे बात करें सर, नेक्स्ट सवाल भी बहुत अच्छा सवाल, अगेन सवाल आपके सामने है। सवाल क्या है सर, वही। अब देखो अगेन क्या दिख रहा है सर, अगेन आपके सामने मैंने एक कर्व को प्लॉट कर दिया, आपको बताना है कि इसके कितने जीरोस होंगे। तो क्या बोलोगे सर, क्लियरली दिख रहा है सर, ये जो मेरा रेड वाला पॉलिनोमियल का कर्व है, ये एक्स एक्सिस को मुझे कहीं पे भी काटता हुआ नहीं दिख रहा। ये जो मेरा कर्व है सर वो एक्स एक्सिस के बिल्कुल पैरेलल है। तो अगर ये कर्व मेरे एक्स एक्सिस के बिल्कुल पैरेलल है तो ये इसको कभी काट भी नहीं सकता। तो क्या पता लग रहा है सर, मेरा कर्व मेरे एक्स एक्सिस को कहीं पे भी कट नहीं कर रहा, कहीं पे भी टच भी नहीं कर रहा। तो तुरंत कह दूंगा सर कि मेरे इस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल का जीरो जीरोस होगा। क्या कह देंगे सर, मेरे इस पर्टिकुलर पॉलिनोमियल का जीरो जीरोस होगा, या फिर आप कह लो जीरो रियल जीरोस होगा सर। क्लियर है? इसको नोट डाउन करो। अब यहां पे अगेन एक इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। सर हमने सीखा था कि मेरे लीनियर पॉलिनोमियल का कर्व स्ट्रेट लाइन आता है, तो वो सोचते हुए आपके दिमाग में आएगा सर कि सर ये एक स्ट्रेट लाइन है तो ये एक लीनियर पॉलिनोमियल होना चाहिए। लेकिन यहां पे एक चीज मैं आपको हिदायत दे देता हूं कि ये एक लीनियर पॉलिनोमियल का ग्राफ नहीं है। क्यों नहीं है, मैं आपको आगे बात करूंगा, जब लीनियर पॉलिनोमियल पढ़ाऊंगा तो इस चीज पे क्लियर करूंगा, निश्चिंत रहना। फिलहाल बस इतना जान लो कि अगर मेरा कोई कर्व इस तरीके का है कि वो स्ट्रेट लाइन है और वो जो स्ट्रेट लाइन है वो एक्स एक्सिस के पैरेलल ऊपर हो या एक्स एक्सिस के पैरेलल नीचे हो, बिल्कुल ध्यान से मेरी बात को सुनना सर, मेरा जो भी कर्व है वो अगर एक स्ट्रेट लाइन है और ऐसा स्ट्रेट लाइन है जो एक्स एक्सिस के पैरेलल हो ऊपर या फिर कहीं पे भी एक्स पर एक्स एक्सिस के पैरेलल हो नीचे, यानी इस टाइप का कोई भी कर्व होगा, एक्स एक्सिस के पैरेलल कोई भी लाइन ऊपर हो या नीचे हो, वो कभी भी एक लीनियर पॉलिनोमियल को रिप्रेजेंट नहीं करता है। क्यों नहीं करता है? तो लीनियर पॉलिनोमियल का स्ट्रेट लाइन कैसा दिखेगा उस पे हम अपने आगे वाले लेक्चर्स में बात करेंगे। फिलहाल बस इतना जान लो कि ये कर्व एक्चुअली में एक लीनियर पॉलिनोमियल का कर्व नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो यहां पे मुझे बहुत अच्छे से समझ में आता है कि अगर ये लीनियर पॉलिनोमियल होता तो लीनियर पॉलिनोमियल की डिग्री वन होती है सर, तो डिग्री वन है तो वन जीरो आना चाहिए था, लेकिन इसका तो एक भी जीरो नहीं आ रहा, तो इससे क्या पता लगता है सर, ये एक्चुअली में आपको लग रहा है लेकिन लीनियर पॉलिनोमियल का कर्व नहीं है। यानी कि सर ऐसा नहीं है कि दुनिया के सारे स्ट्रेट लाइंस जो ग्राफ पेपर पे प्लॉट होंगे वो सिर्फ और सिर्फ लीनियर पॉलिनोमियल के ही होंगे। हां, ये जरूर है कि दुनिया के किसी भी लीनियर पॉलिनोमियल का कर्व बनाओगे तो वो एक स्ट्रेट लाइन आएगा, लेकिन दुनिया का सारा स्ट्रेट लाइन एक लीनियर पॉलिनोमियल पे जाए ये कोई जरूरी नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट बात मैंने कहीं नोट कर लेना। क्या मैंने कहा सर कि दुनिया का कोई भी लीनियर पॉलिनोमियल को ग्राफ पेपर पे प्लॉट करोगे तो वो एक स्ट्रेट लाइन आएगा, ये कंफर्म है, लेकिन मैं उल्टा नहीं बोल सकता। उल्टा नहीं बोल सकने का क्या मतलब है सर? यानी कि दुनिया का हर एक स्ट्रेट लाइन जो आप ग्राफ पेपर पे बनाओगे वो कोई जरूरी नहीं है कि हर बार लीनियर पॉलिनोमियल को ही रिप्रेजेंट करे, कुछ और चीजों को भी रिप्रेजेंट कर सकता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको साइड में अपने दूसरी कॉपी में नोट कर लेना। क्या नोट करोगे सर? कि दुनिया का कोई भी लीनियर पॉलिनोमियल होगा सर, उसको ग्राफ पेपर पे बनाओगे तो हमेशा एक स्ट्रेट लाइन आएगा, हमेशा एक स्ट्रेट लाइन आएगा, लेकिन दुनिया का हर एक स्ट्रेट लाइन लीनियर पॉलिनोमियल का ही है, इसकी कोई गारंटी नहीं है सर, ये कोई जरूरी नहीं है सर, कुछ और चीजें भी हो सकती है। बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना। फिलहाल के लिए सर सवाल क्या था, बताना है कितने जीरोस होंगे। दिख रहा है कि मेरा कर्व एक्स एक्सिस को कहीं पे भी ना कट कर रहा है ना टच कर रहा है, तुरंत कह देंगे सर जीरो जीरोस होंगे, या फिर कह लो जीरो रियल जीरोस होंगे। नोट डाउन कर लो इसको। नेक्स्ट सवाल देखते हैं क्या है। ये रहा सर हमारा नेक्स्ट सवाल। अब देखो ये सवाल बहुत इंटरेस्टिंग है, इसके लिए मैं आपको थोड़ा सोचने का टाइम दूंगा। सवाल इतना सीधा नहीं है जितना सीधा दिख रहा है, तो ध्यान से सोच के सवाल का जवाब देना।
सवाल वही है सर, आपके सामने मैंने ये वाला कर्व बना दिया है और आपका सवाल यह है कि आपको मुझे बताना है कि ये जिस भी पॉलिनोमियल को रिप्रेजेंट कर रहा है उसके कितने जीरोस होंगे या फिर कह लो कितने रियल जीरोस होंगे। तो आपके पास 10 सेकंड है, 10 सेकंड में सवाल पे थोड़ा सा सोचो, आराम से वीडियो पॉज करके टाइम लेके सवाल पे सोचो और बताओ कि इसके कितने रियल जीरोस निकल कर आएंगे या फिर कह लो कितने जीरोस निकल कर आएंगे। फट से आंसर मत देना, गलत हो जाओगे। जो चीज आपको दिख रही है यहां पे वो है नहीं, बिल्कुल ध्यान से यहां पे बताए हुए कंसेप्ट का इस्तेमाल करूंगा और बहुत अच्छा सवाल है, बहुत प्यारा सवाल है। दो मिनट आराम से सोचो पहले सवाल पे। अब देखो यहां पे ज्यादातर स्टूडेंट्स ने जो सोचा होगा तो उन्होंने क्या पाया सर कि मेरा कर्व मुझे दिख रहा है कि एक्स एक्सिस को कहीं पे भी ना कट कर रहा है ना टच कर रहा है, तो इसके जीरो जीरोस होंगे, तो इसके जीरो जीरोस होंगे या फिर मैं कह लूं जीरो रियल जीरोस होंगे। ज्यादातर स्टूडेंट का यह जवाब आएगा, लेकिन जवाब गलत है। क्यों गलत है अब उसको यहां पे समझते हैं। अब बिल्कुल ध्यान से सुनना, बहुत मजा आएगा आपको इस सवाल में। देखो इसी को कहते हैं कि छोटे से कंसेप्ट को कैसे हाई लेवल तक ले जाते हैं। अब देखो क्या दिख रहा है सर, स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। अब मैंने आपको सिखाया है, क्या सिखाया है सर कि स्ट्रेट लाइन के दोनों साइड में ये जो एरो होता है या किसी भी कर्व में, ये बात ध्यान रखना, कोई जरूरी नहीं है स्ट्रेट लाइन, कोई सा भी ऊटपटांग सा कर्व हो, उसके तरफ ये जो एरो लगा होगा ना अगर एंड की तरफ, तो वो एरो बताता है कि ये आगे भी जाएगा। अगर आप ले जाना चाहो तो ये आगे भी जाएगा। ये एरो आगे जो लगा होता है सर यही बताता है। क्लियर है? क्योंकि हमें पता है सर ये जो लास्ट की तरफ एरो लगता है वो इस तरफ इशारा करता है कि अगर आप आगे बढ़ना चाहोगे तो ये आगे भी बढ़ेगा। वो तो मैंने अपने ग्राफ पेपर के साइज के हिसाब से उस साइज का कर्व बनाया, ये मुझे पता है सर। अब ये कंसेप्ट अगर आपको याद होगा मेरा जो मैंने बताया था, तब ये सवाल बन जाएगा, वरना नहीं बनेगा। अब आपको देख के तो लग रहा है कि मेरा कर्व यहां से यहां तक ही है और इस बीच में तो ये एक्स एक्सिस को कहीं पे भी कट नहीं कर रहा, टच भी नहीं कर रहा, तो इसका तो एक भी जीरो नहीं होगा, एक भी रियल जीरो नहीं होगा। लेकिन एक्चुअली में क्या हो रहा है आप ध्यान से सुनो। ये जो दोनों साइड में सर स्ट्रेट लाइन का एरो है, ये एरो इस तरफ इशारा करता है कि अगर आप इसको आगे बढ़ाना चाहोगे तो ये आगे भी जाएगा। यानी कि सर अगर मैं अपनी सहूलियत के हिसाब से चाहूं तो इस चीज को और आगे ले जा सकता हूं और इस चीज को भी और आगे ले जा सकता हूं। तो सवाल ने आपको यहां पे फंसाने की कोशिश की, उसने आपको क्या किया, ये छोटा सा स्ट्रेट लाइन बनाकर दे दिया कि आप कंफ्यूज हो जाओ। लेकिन अगर आपको स्ट्रेट लाइन का मीनिंग पता है तो आपको क्लियर है कि मैं अपने स्ट्रेट लाइन को कितनी दूर तक भी चाहूं तो एक्सटेंड कर सकता हूं। अब मुझे शुरुआत में लग रहा था कि ये यहां पे खत्म हो गया, लेकिन क्या ऐसा है? ऐसा नहीं है। मुझे बहुत अच्छे से पता है कि अगर मैं इसको और आगे बढ़ाना चाहूंगा तो और आगे तक ले जा सकता हूं। अब जब मुझे ये चीज पता है तब मुझे तुरंत दिमाग में स्ट्राइक किया, अच्छा अगर ऐसा है तो अगर मैं इसको और आगे बढ़ा देता तब तो ये एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करते हुए निकल जाता, तब तो ये एक्स एक्सिस को कट करते हुए निकल जाता, और मैं इसको आगे बढ़ा सकता हूं अपनी जरूरत के हिसाब से। तो कुछ सवाल ऐसे भी होंगे जहां पे आपको कर्व इस तरीके से देगा कि आपको यह देखना है कि उसमें एरो लगा है कि नहीं, क्योंकि एरो ये बताता है कि आप उस कर्व को आगे भी ले जा सकते हो। तो हो सकता है शुरुआत में दिखे कि एक्स एक्सिस को कहीं कट या टच नहीं कर रहा, लेकिन थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो पता लग जाएगा कि सर एक्चुअली में ये कट करेगा। तो सवाल ने जानबूझकर यहां तक बना के स्ट्रेट लाइन छोड़ दी, लेकिन आपको पता है आप इस स्ट्रेट लाइन को और आगे भी ले जा सकते हो, और अगर आप इस स्ट्रेट लाइन को आगे बढ़ाओगे तो तुरंत पता लग रहा है सर एक्स एक्सिस को कट करके निकलेगा और सिर्फ और सिर्फ एक पॉइंट पे कट करके निकलेगा, कट ही करेगा, ये कंफर्म है सभी को, बिल्कुल सर कंफर्म है। अगर मैं इसके आगे पीछे का कोई पॉइंट लेता हूं, अगर मैं इसके आगे पीछे का कोई पॉइंट लेता हूं तो क्लियरली पता लग रहा है सर कि ये जो मेरा पॉइंट है, ये पॉइंट मेरे फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, तो इसका वाई कितना हो जाएगा सर, पॉजिटिव हो जाएगा। इसी तरीके से सर ये जो मेरा पॉइंट है वो फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, तो इसका वाई कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा सर, नेगेटिव हो जाएगा। तो क्या दिख रहा है सर, आगे पीछे जाने पे मेरे वाई कोऑर्डिनेट का साइन चेंज हो गया, यानी कि कट का केस है। तो कट का केस होता है तो क्या जानते हैं सर, एक कट बराबर एक जीरो, यानी कि सर यहां पे एक कट लगा है, यानी कि एक्चुअल आंसर क्या है सर, तो एक्चुअल आंसर है मेरा कि इसका एक जीरो होगा। अब ये सवाल अगर आपके एग्जाम में आ जाए तो मैं आपको लिख के देता हूं, अपने दोस्त से ये सवाल पूछना वो गलत आंसर दे देगा। मैं आपको लिख के देता हूं बोर्ड एग्जाम में अगर ये सवाल पूछ देगा ना तो आपके 98% स्टूडेंट गलत करके आएंगे, ये गारंटी रही, क्योंकि उनको ढंग से कंसेप्ट नहीं पता है। इसी वजह से यहां पे कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है हर चीज का, कब कौन सा कंसेप्ट कहां उठकर आ जाए आपको पता नहीं। तो क्या दिख रहा है यहां पे सर, ज्योमेट्री का एक कंसेप्ट जीरोस के कंसेप्ट से आके मिल गया और एक शानदार सवाल मुझे देकर चला गया। तो बहुत प्यारा सवाल। तो एक्चुअली में आंसर क्या है सर, वन जीरो का हो या फिर वन रियल जीरो का हो। अगर कोई स्टूडेंट जीरो जीरो बोल रहा है तो तुम उसको तुरंत क्या बोलोगे, सर आप गलत हो, इसका एक्चुअली में एक जीरो आएगा, ये कंफर्म है सर। क्लियर है, इसको नोट डाउन करो। बहुत अच्छा सवाल, स्टार मार्क करके रखना, बहुत प्यारा कंसेप्चुअल सवाल। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं सर। देखो नेक्स्ट सवाल क्या है हमारा, और देखो हमारा नेक्स्ट सवाल देखो, अगेन नेक्स्ट सवाल आपके सामने ये रहा। अब फिर से कहानी वही है सर कि आपके सामने कर्व मैंने बना दिया है, बताओ मुझे कितने जीरोस आएंगे या फिर इसके कितने रियल जीरोस आएंगे। अब थोड़ा दिमाग लगाना इस पे, ठीक है, इस पे थोड़ा दिमाग लगाना और मुझे आंसर चाहिए। तो अगर आपने दिमाग लगाया होगा तो आपके दो जीरोस निकल कर आएंगे। अगर आपने दिमाग लगाया होगा तो आपके दो जीरोस निकल कर आएंगे, दिमाग नहीं लगाया होगा तो आपके जीरो जीरोस निकल कर आए होंगे। अब बताओ दिमाग लगाया कि नहीं? बिल्कुल दिमाग लगाना चाहिए था यहां पे। अभी जस्ट इस टाइप का एग्जांपल करवाया, क्या दिख रहा है सर?
मेरे सामने एक कर्व है जिसपे मुझे एरो लगता हुआ दिख रहा है, तो पता लग रहा है ये कि इसको अगर मैं चाहूं सर तो आगे इस तरीके से एक्सटेंड कर सकता था, क्योंकि ये बताता है कि ये कर्व आगे भी जाएगा। तो अगर ये कर्व आगे भी जाएगा तो फिलहाल एक्स एक्सिस को काटता हुआ नहीं दिख रहा था, लेकिन एक्सटेंड करने के बाद ये एक्स एक्सिस को दो पॉइंट पे कट करता हुआ दिख रहा है। कट का ही केस है, इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन अब तो नहीं होना चाहिए सर। आगे पीछे करके देखो वाई कोऑर्डिनेट का साइन चेंज हो जाएगा, तो पता लग रहा है सर दोनों कट का केस है, यानी कि शुरुआत में लग रहा था एक्स एक्सिस को कहीं कट नहीं कर रहा, लेकिन एक्चुअली में ये एक्स एक्सिस को दो पॉइंट पे एक्सटेंड करने के बाद कट करता हुआ मुझे दिख रहा है। तो हर एक कट बराबर एक जीरो, दो कट बराबर दो जीरो, यानी कि सर सही आंसर क्या है, टू जीरोस। गलत आंसर क्या है, जीरो जीरोस। ज्यादातर स्टूडेंट जिनको अच्छे से कंसेप्ट नहीं पता है वो इसको मारेंगे जीरो जीरोस और गलत हो जाएंगे, जबकि सही आंसर क्या होना चाहिए था सर, टू जीरोस। क्लियर है? बहुत ही शानदार सवाल, बहुत ही प्यारा सवाल। यहां तक किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी अगेन नहीं होनी चाहिए। क्लियर है? अब देखो सर इतना हमने सीख लिया है, यहां तक हमें कोई अब डाउट नहीं है, कोई भी समस्या, कोई भी परेशानी नहीं है। अब यहां आगे और भी कोई सवाल बचा है क्या? और कोई सवाल इस टाइप का अब नहीं बचा, सवाल की वैरायटी थोड़ी बदल गई जिस पे हम आगे बात करेंगे। अब मेरी बात यहां ध्यान से सुनना। तो यहां पे बहुत अच्छे तरीके से कंसेप्ट वाइज और अच्छे अच्छे सवाल के थ्रू हमने अपने कर्व को देखकर जीरो के बारे में क्या बात करनी है, नंबर ऑफ रियल जीरोस या जीरोस क्या निकल कर आएंगे, क्या आंसर लिखना है, इसको बिल्कुल डिटेल में डिस्कस किया। अब मैं गारंटी देता हूं कि तुम्हारा बोर्ड का पेपर कितना भी टफ सेट कर दिया जाए, एग्जामिनर कितना भी टेढ़ा सवाल दे, मेरे लेक्चर के बाहर नहीं आएगा, ये मेरी गारंटी रही। यानी इन्हीं में से कोई एक सवाल या इसी टाइप का सवाल आपसे पूछा जाएगा, कितना भी कंफ्यूजिंग सवाल देगा अब तुम बना सकते हो, ये मेरे साइड से मेरी कंफर्मेशन है, अगर आपने मेरे लेक्चर को ध्यान से सुना है तो। तो यहां पे मैं इस लेक्चर को एंड करता हूं, लेकिन अभी लेक्चर अच्छे से एंड नहीं हुआ। क्यों? अब बहुत सारे स्टूडेंट्स कहेंगे सर ये जो कट या टच चेक करने वाला काम होता है ना, ये थोड़ा सा मेरे को टाइम टेकिंग लग रहा है, मतलब मेरे को ऐसा लग रहा है सर ये कट या टच चेक करने में थोड़ा सा टाइम बर्बाद का होता है। फास्ट है, नो नो डाउट, वो जो मैंने आपको कट या टच का तरीका बताया वो बहुत फास्ट है, बताओ आपकी थोड़ी प्रैक्टिस हो जाएगी तो फटाफट होगा, लेकिन उसके बाद भी बहुत सारे स्टूडेंट को लग रहा होगा कि सर थोड़ा सा मेरे को टाइम लग रहा है, क्या कोई तरीका है जिससे कट या टच को बिल्कुल फटाफट चेक कर ले, उससे भी फास्ट चेक कर ले? तो बिल्कुल तरीका है, उसको अब हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो आप कहोगे सर जब आपको शॉर्टकट पता था तो आपने ये टेढ़ा वाला बात क्यों बताया? तो यहां पे रीजन ये है कि मैथमेटिकल कंसेप्ट ये है। देखो शॉर्टकट हमेशा याद रखो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सिर्फ शॉर्टकट कभी मत याद रखो। क्यों? सिर्फ शॉर्टकट की प्रॉब्लम ये होती है कि सवाल अगर अच्छे लेवल का होगा तो कई बार शॉर्टकट आपको फंसा देगा, लेकिन अगर आपने कंसेप्ट से पढ़ा है तो सवाल कितना भी टेढ़ा हो, कभी भी कंसेप्ट गलत नहीं हो सकता, शॉर्टकट गलती कर सकता है, कंसेप्ट गलती नहीं करेगा। लेकिन यहां पे मैं बता दूं आपका शॉर्टकट भी गलती नहीं करेगा, तो निश्चिंत रहना। नेक्स्ट लेक्चर में कट या टच निकालने का शॉर्टकट देखेंगे और उस शॉर्टकट की मदद से एक बार सारे सवाल का ओवरव्यू ले लेंगे, तो आप कंसेप्चुअली भी पता कर सकते हो कट या टच कैसे करना है। नेक्स्ट लेक्चर के बाद शॉर्टकट पे भी हम बात कर सकते हैं। तो आई होप इस लेक्चर के बाद आप दुनिया का कोई भी क्लास 10th का बुक उठा लो या कोई कंपटीशन का बुक उठा लो और उसमें ग्राफ को देखकर जीरोस कितने होंगे ये निकालना है, या फिर कह लो रियल जीरोस कितने होंगे ये निकालना है, तो अब उसमें आपको डाउट नहीं आना चाहिए, आप उसको बड़ी आसानी से बना लोगे। क्लियर है? तो आज के पढ़ाए हुए नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। magnetbrains.com पे आपको क्लास फोर्थ से लेकर ट्वेल्थ तक सारे सब्जेक्ट्स का कोर्सेज मिल जाते हैं, वो भी सिस्टमैटिक ऑर्डर में अरेंज। Thank you.